आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा चमतकारी उपाए जो कि आपकी जिन्दगी बदल सकता है किस्मत बदलते देर नहीं लगती यदि इस उपाए को कर दिया जाए तो देखते ही देखते आपकी किस्मत करवट ले लेगी अपने जीवन में सकारत्मक उर्जा को पाने के लिए इसका प्रियोग किया जा सकता है और ये जो उपाए है ये काले जादू का है अमावस पे काला जादू जो है वो किया जाता है तो आप इस प्रियोग को करके अपने जितने भी दुखडे हैं जितने भी आपका कलेश है उसको दूर कर सकते हैं और आलवकिक शक्तियों की प्राप्ति करके अपना मनुरच सिद्ध कर सकते हैं तो इस उपाए को करने के लिए सबसे पहले आपको ये ग्याद होना चाहिए कि भूमती अमावस्या कब है दिनांक बारा को बारवे महीने में ये अमावस्या पढ़ेगी सुबह छे बजे से रात के दो बजे तक ही रहेगी और इस काल में यदि आप ये प्रियोग कर देते हैं तो कुछ अलौकिक शक्तियां आपका काम स्वेता ही बनाना शुरू कर देंगे यदि आपको कोई सरकारी जॉब चाहिए तो भी ये प्रियोग आप कर सकते हैं बिजनस में कोई घाटा हो रहा हो कोई कर्च लिया हो चुका ना पा रहे हो तो भी ये कर सकते हैं यदि कोई प्रेम संबंध हो और सामने वाला मान ना रहा हो तब भी ये कर सकते हैं और यदि विदेश यात्रा का आप सपना देख रहे हैं और लाख यत्न करने पर भी ना बन रहा हो, तो भी ये उपाय किया जा सकता है, तो आज सुबह छे बजे से रात के दो बजे तक ये नक्षत्र बना हुआ है, ये काल जो है, इस काल में यदि आप इस प्रियोग को कर द जाएगा, और इसके बाद जो है, आपके जीवन में सकारात्मक्ता आनी शुरू हो जाएगी, जहां पर अन्दकार होगा, वहां प्रकाश हो जाएगा, जहां पर निराशा थी, वहां पर आशा की करना जाएगी, तो चलिए, मैं आपको बताता हूँ, पूरी विधी किस को क इस परकार से करना है, आपको क्या करना है कि अपने कहीं पर भी आपको मिल जाएगी, घर के समीप मिल जाएगी, किसी वाटिका में मिल जाएगी, कहीं पर भी आपको शमी का पौधा ढूनना है, शमी का पौधा ढून लेना है, और उसका जो है, एक काटा आपको ले आना है इस काटे पर आपको एक हजार आठ की संख्या में क्लीम मंत्र का जाब करना है मंत्र जाब के बाद इस काटे को चांदी के तबीज में भर कर रख दीजिए और उस काटे को बाहर बाहर से प्लास्टिक में रैप कर दीजिए ताकि वो खराब ना हो और फिर इसको लाल धागे में बांध कर पहन लेजेगा आज ही की रात्रे में दो बजे से पहले पहले तो होगा कुछ ऐसा कि जो ये अलौकिक शक्तियां है ये जिस किसी के पास ये तबीज होगा उसके काज सवारने शुरू करतेंगी कुछ ऐसी शक्तियां आएंगी जो कि आपके हित में कारे करना शुरू करतेंगी जहां पर आपके कारे बिगड रहे थे लाख यतने करने पर भी बन नहीं रहे थे वहाँ पर सोयते ही अपने आप बनने शुरू हो जाएंगे ये अति प्राचीन गूड रहस है जिसे कि शमी का काटा भी कहा जाता है जो कि शत्रूओ पर विजय प्राप्त करने के लिए भी बहुत सठी को पाए है इस तरह से यदि आप कोई तबीज बनाते हैं तो यकीन मानिये ये उम्र भर के लिए आपको एक सुरक्षा कवश देगा यदि कोई आपका बुरा चाहता है, कोई बुरी नजर लगाना चाहता है तो ये जो तबीज है तूटकर गिर जाएगा और उसी शनाप समझ सकते हैं कि आपके उपर किसी ने काला जादू या फिर कोई बुरी नजर लगाई है तो करने का विधान बहुत ही सिंपल है, आपको बस पूर्वु मुखी होकर इस मंतर का जाब करना है क्लीम, क्लीम मंतर का जाब कीज़ेगा, इस काटे को अपने हाथ में लेकर या फिर आप तबीज में भरकर भी उस तबीज को अपने हाथ में लेकर इस मंतर का जाब कर सकते हैं जब मंतर का निर्मान पूरा हो जाए तो आप ये अंतरराज से प्रारतना केजिए कि आपको क्या चाहिए आपकी क्या कामनाई है और आप किसलिए ये अनुष्ठान कर रहे हैं उसके बाद इस तबीज को पहन लेजिए पहनने के बाद कुछ चमतकारी घटनाएं आपके जिवन में आ सकते हैं जैसे आपको सौपन में कोई आकर कुछ बताए तो बिल्कुल वैसा ही कीजिएगा यादि मंत्र जाप के समय कोई दुरगटना हो जैसे कोई सामने आ जाये कोई शक्ति आ जाये जो आप से कुछ मांगे तो उसे उपहार में आपको देने के लिए कुछ होना चाहिए चाहे तो आप कोई मिश्ठान ले जाएं कुछ भी आप ले जा सकते हैं जो भी आप उपहार में उनको दे सकें वैसे तो होता नहीं लेकिन कई बार ऐसा देखा गया है कि शक्तियां जो है प्रकट हो जाती है तो उस स्थान पर आपको कुछ ना कुछ मीठा रखना होगा अपने पास जो कि आप उनको दे सकें इसके बाद इस यंत्र को धारन कर लेना है दो बजे से पहले पहले आज की रात में और जो आपकी कामनाई होंगी जो भी आपकी अभिलाश है कि आप यह चाहते हैं वो सब बताईए और इसके बाद यह यंत्र अपना काम करना शुरू करतेगा आपको क्या करना है बुद्धवार और शुक्रवार को इस यंत्र को धूब दिखानी है धूब दीपग यह सब इंसेन की पूजा करें और पहने आपको यह प्रती शुक्रवार और बुद्धवार को करना होगा अगर आप इस तरह से इसके प्रतिष्ठा करते हैं और इसको संभाल कर रखते हैं तो यह आपके सारे काम बनाता चला जाएगा इसे कभी भी किसी ऐसे स्थान में ना ले जाएए जहांपर कि किसी के मृत्य हुई हो या किसी का नया जन्म हुआ हो यह दोनों जो पोर्टल्स जहांपर खुलते हैं वहांपर आपको यह चीजे नहीं लेगे जानी वरना इसमें जो है नकारत्मक उर्जा भी प्रवेश कर सकती है तो इस तबीज को ऐसे स्थान पर ना ले कर जाए धारन करने के बाद रात को अगर आप इसको पहन कर सोना चाहते हैं तो सो सकते हैं और अगर आप निकालना चाहते हैं तो निकाल भी सकते हैं कभी भी इस तबीज को किसी दूसरे के हाथ में ना दे यदि ये आपने बनाया है और आपके लिए है तो सिर्फ इसको आप ही पहने यदि कोई दूसरा इसे पहनता है तो आप बरबाद हो जाएंगे आपको किसी भी हालत में इसको सुरक्षित रखना होगा क्योंकि ये शक्तियां अगर आपके पास से गई तो आपका सब कुछ ले जाएंगे आपको ये ताबीज अपनी जान से भी ज़्यादा केमती होना चाहिए क्योंकि यदि कोई और इसे उठा कर पहन लेता है तो मैंने देखा है कि बहुत से नकारत्मक जो हैं घटनाएं सामने होने लग जाती है तो इसको बनाते हुए ये ध्यान रखें कि आप इसे अपनी जान से भी ज़्यादा संभाल कर रखें तो जो भी कामनाब करेंगे उसको ये पूर्ण करता जाएगा और इस अमावस की रात में आप कुछ सिद्धियां भी प्राप्त कर सकते हैं कोई अपना येंतर भी सिद्ध कर सकते हैं और बहुत ही चमतकारी रात है आज की रात आज की रात यदि किसी मंतर का गूमफन किया जाए तो वो बहुत शेगरती शेगर सिद्ध हो जाता है और बहुत से मेरे सादक हैं जो पूछते रहते हैं कि गुरुजी कैसे किया जाए मंतर कैसे सिद्ध करें मंतर सिद्ध नहीं हो रहे तो आज की रात आप कोई भी मंत्र सिद्ध कर सकते हैं। आज की रात को व्यर्थ ना गबाएं, बस बैठ जाएं और कुछ ना कुछ तो अपने लिए बनाएं, कुछ साधनाएं करें, जिससे कि आपका जो कोटा है वो भरता जाएं। यदि शत्रूओं ने परेशान का रखा हो, किसी भी तरह का कोई भी घर में कलेश हो, मनमुटाव हो, तो भी इस यंत्र को पहना जा सकता है। यदि आप इस धरा पर जो भी चीज़े उपलब्ध हैं, उनके प्रतियापका आकरशन हैं, तो भी आप इस यंत्र को बना सकते हैं। इस धरा पर जो जो चीज़े हैं, उन सब को आकरशित करने में, ये यंत्र आपकी सहायता करेगा। चाहे वो कितनी ही बड़ी क्यों नहों। ये यंत्र आपको बड़े से बड़ी चीज़ सरलता से, सुगमता से आपके पास उपलब्ध करा देगा। बस आपको इसे लाल ध इस यंत्र की कीमत रहेगी पचपन सो रुपे। ये सेवा सिल्क आप जमा करके इस यंत्र को प्राप्त कर सकते हैं। आज रात से पहले पहले जिनके ओर्डर्स आ जाएंगे उनके लिए मैं बना दूगा। बाकी इसके बाद ये नहीं बनेंगे। इसके बाद अगली से अभी हम देखेंगे। तो जिस जिसको चाहिए वो ओर्डर करें। वाट्स अप नंबर है मेरा ट्रिपल लाइन टुएट फोर सोला पच्छिस इस पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं कि हमें ये अंत्र बनवाना है। ये अंत्र बनवाने की राशी देने के बाद अपना मेटर्स भेजें तो आपको तीन दिन के भीतर भीतर ये ये अंत्र मिल जाएगा। इसको पहने और अपने जीवन में एक ऐसा उल्लास आप पाएंगे कि जैसे आपने दुनिया जीत लिए ह। एक बार इसको आजमाएं और फिर देखिए चमतकार किसे कहते हैं। किसे कहते हैं। किसे कहते हैं।